hey guys welcome back, तो आज मैं आपको अपडेट देने वाला हूं हमारे upcoming monster fishes के बारे में, जो की आने वाले हैं हमारे monster fish tank के लिए, जो कि मैं काफी ज़ादा दिनों से कर रहा था वेड तो सोचा कि finally आज आपको मैं बता ही दूँ कि कोन से fishes हमारे monster fish tank के लिए finally हमने select किये, तो वो मैं आपको आगे सिलके बताने वालू हूँ बट उससे पहले भाई जो भी आप हमारे चैनल पे न्यूँ हो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा क्यों काफी जल्दी हमारे monster tank के लिए और भी ज्यादा फिश यहां के लिए आने वाले है और उसी के साथ मैं आपको यहां पे अपडेट देदो तो यहां पे आप देख सकते हो यहां पे आपको दिखरोगा पूरा का पूरा नीचे फिश फूड और जिस वज़ए से हमारा पूरा का पूरा monster tank का वोटो जह हो रहा है cloudy और आप देखी सकते हो कितना जादा यह बेकास वुड में आपको यहां पे देख सकते हूं अब हारे सारे पैलेट स नीचे जाके बैठь चुके हैं इस तरफ आप देख सकते हो कुछ इस तरह के पैलेट स आपको यहां पे देखने के लिए मिलते हैं इस पैकेट के अंधर औहमारा कोई भी भाई इसे बिलकुल छी नहीं कर रहें कि क्ले इनको मै नहीं खा रहा है तो यह packet हो चुका है बिल्कुल वेश्ट यहां पे तो इसको करते हैं अंदर सेट अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे गपी फिश पॉंड की तरफ वहां पे आपको मैं हमारे हैंड फीडिंग दिखाने वालों गपी फिश प्राइस की तो चलिए वहां काफी जाधा बड़े हो चुके हैं जिस वज़से मैं इनको हैंड फीड करवा सकता हूँ और कफी ज़ली हमारे से फेप कर भी लेते हैंग आप देख पा रहेंगे यहां पर तो तो यह आ चुके हैं भाई हमारे ड्राइड ब्लड वर्म्स जोकी ड्राइड फो में आते हैं इनको भीगाने के बाद कुछ इस तरह के यह हो जाता है, तो देख सकते हो, काफी जली यह खा लेते हैं, काफी ज़ादा नरम होते हैं, आप अपने किसी भी fish fry को यह काफी जली खिला सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, इनके parents भी बाहर निकलना शुरू हो चुके हैं, और यह है हमारा मेल, इस की जो female partner है, पीके साथ इसकी breed हुई है, इतने जादा babies यहाँ भी होइ है, तो babies को इसलिए आप देख सकते हो, बेबीस की लिक्गतान expected, अपने उसलिए क्या दरती है, इसलिए कव से लिए है, lavish. यहां पे रहा हमारा एक bunch of goldfish जो की काफी ही जादा beautiful लगता है देखने में तो इतने जादा fishes में से सिरफ हमारे यहां पे दो male fish है जो की आपको यहां पे सामने दिख रहोगा एक हमारा black and उसी के साथ हमारा एक orange color का जो की वह भाग चुके है पीछे and बाकी हमारी सारी की सारी यहां पे है females जो की काफी जादा यहां पे करती है breed and इनके हमारे पास babies भी है तो उनका भी update में आपको next video में दे दूँगा and उसी के साथ यहां पे आ हमारा एक छोटा सा rancho goldfish जो की अभी मुझे कोई भी इसका पता नहीं है कि male है यह female है बट काफी जल्दी जब यह बड़ जो पूरा का फूरा water जो है blackish color का हो चुका है and साथ ही मैं आपको हमारे upcoming fishes का भी update दे दूँँ तो यहां के लिए जैसे कि आपने thumbnail में भी देखोगा हमारा एक tiger उसका fish आने वाला है एंड उसी के साथ हमारे parrotfish का आने वाला है पेर तो आगे मैंने भाई के तो वैसे का है कि हमें उसका भी जो है tiger उसका फीमेल में चाहिए क्योंकि हमारे पास male उसका fish है जैसे कि आपको पता होगा हमारे पास एक पेर है उसका fish का तो जिस वजह से भाई हम चाहते हैं कि हमारे पास दूसरी जो है वो आए female ना की male ताकि इन में जादा टकराब ना हो अपस में तो द तोड़ा साज डरा हुए क्योंकि अभी मैंने इनका food जो है बाहर निकाला है और water quality देखे और कितनी जादा खराब हो चुकी है उस food की वजह से तो मैं आगे चलके तो फीड इनको बिलकुल नहीं करवाने वाला तो चले फिर आज की वीडियो के हम यहीं पर करते हैं एंड वीडियो कैसी लगी आपने हमें कमेंट करके जरूर से बताया नहीं एक दो दिनों के अंदर हमारे फिश भी आहां पर पहुंचने वाले हैं तो उसका भी अपडेट मैं आपको काफी जल्दी दे दूँगा तो मिलते हैं फिर आपके साथ नेक्स्ट टॉडे में नेक्स्ट